Hello everyone and welcome to mister introdent YouTube channel. इस वक्त हम लोग ज्योग्राफी ऑफ इंडिया में Mineral resources को कवर कर रहे हैं। आज हम लोग bauxite resources in india को देखेंगे, इसका प्रोडक्शन और distribution किस तरीके से इंडिया में होता है, कौन-कौन से मेजर ऐसे bauxite प्रोड्यूसिंग एरियाज़ हैं उनको हम लोग मैप्स की मदद से समझने की कोशिश करेंगे। So without wasting much time let us start with the video. सबसे पहले हम लोग bauxite के बारे में थोड़ा सा जानेंगे। Bauxite का यहाँ पर केमिकल फॉर्मूला मैंने लिखा हुआ है A L two O three dot two H two. इससे क्या पता चलता है, ए एल टू यानी एल्यूमिनियम, यानी ये किसका ओर है, एल्यूमिनियम का ओर है, और इसकी मदद से हम लोग एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट करते हैं। Bauxite is the principal ore of aluminium. It is associated with the laterite rocks occurring extensively on plateau और hill ranges of peninsular India. Basically जो पेनिनसुलर इंडिया है वहाँ पर आपके जो लेटराइट रॉक्स होते हैं वहीं पर आपके bauxite ओर्स ज़्यादा मात्रा में मिलते हैं, तो इनका एसोसिएशन लेटराइट रॉक से है। और मेन जो आपका पेनिनसुलर इंडिया है या हिल रेंजेस है पेनिनसुलर इंडिया की, वहाँ पर आपका bauxite ore पाया जाता है। It is also found in coastal tracts of the country. It is clay like substance which is pink colour का भी होता है, आपका वाइट कलर का भी होता है, रेडिश, लेकिन ज़्यादातर brown, pink and red colour का ही आपका bauxite ore जो होता है वो मिला पाया जाता है। Aluminium is extracted mainly from bauxite ore. It comprises one or more hydroxide minerals with the, uh, with the mixture of iron oxide. देखिए, अच्छा जो कलर है इसका ये भी आयरन के ऊपर डिपेंड करता है। आपको पता है आयरन ओर्स जो होते हैं वो बेसिकली रेड ब्राउन कलर के होते हैं, तो जितना ज़्यादा इसमें आयरन ऑक्साइड का कंटेंट रहेगा उसी के हिसाब से इसका कलर डिसाइड होगा। अगर ज़्यादा कंटेंट रहेगा तो ये रेडिश कलर का होगा, अगर कम कंटेंट रहेगा तो ये पिंकिश और भी कम होगा तो वाइटिश कलर का आपका bauxite ore होगा। तो इसमें जो इम्प्योरिटीज़ है वो क्या होती है, आपकी आयरन ऑक्साइड होती है। इसी को हम लोग अलग-अलग मेथड्स से, वो सब तो चलो केमिस्ट्री में हम लोग जब देखते हैं कि bauxite से किस तरीके से एल्यूमिना बनता है, एल्यूमिना के बाद आपका एल्यूमिना से देखिए एक प्रोसेस होती है, bauxite ore से आपका एल्यूमिना प्रोड्यूस होता है, एल्यूमिना एंड एल्यूमिना से आपका एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट किया जाता है। यही मेजर प्रोसेस होती है आपकी एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम के लिए। और इसी में आयरन इम्प्योरिटीज़ को किस तरीके से अलग-अलग मेथड्स होते हैं, फ्रॉथ फ्लोटेशन मेथड, कैल्सिनेशन, आपने ये सारी चीज़ें पढ़ी होंगी। तो अलग-अलग मेथड्स होते हैं जिसकी मदद से हम लोग, अ, जो इम्प्योरिटीज़ हैं उन्हें रिमूव करते हैं। फिलहाल आयरन कंटेंट की वजह से bauxite का कलर अलग-अलग होता है। यूजेस देखिए, यहाँ पर हम लोग एल्यूमिनियम के बेसिकली यूजेस पढ़ेंगे और Bauxite का भी इसी में यूज़ हो जाएगा। एल्यूमिनियम कैसा होता है, लाइट वेट होता है, स्ट्रॉन्ग होता है, रस्ट रेजिस्टेंट मेटल होता है। इसका इस्तेमाल हम लोग aircraft, automobiles, railway wagons, coaches, home appliances and shipping industry में करते हैं। कभी-कभी एल्यूमिनियम को एज अ बिल्डिंग मटेरियल भी यूज़ किया जाता है जब कोई दूसरा अवेलेबल ना हो मटेरियल। इसको पेपर मेकिंग में, वाटर प्योरीफाइंग और पेट्रोल रिफाइनिंग में इन सब एल्यूमिनियम का या bauxite का यूज़ है।
हम लोग इसका प्रोडक्शन एंड distribution देखेंगे। सबसे इम्पोर्टेंट जो है ओडिशा में आपका ओडिशा जो है ये लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ bauxite है और ओवरऑल जो india में जितना भी bauxite प्रोड्यूस होता है उसका 50% पार्ट जो है वो बेसिकली ओडिशा से ही आता है। ये यहाँ पर हमने एक मैप ले लिया है जहाँ पर बेसिकली आप मध्य प्रदेश में देख सकते हैं कटनी एंड अमरकंटक वाला एरिया है। देन आपका यहाँ पर छत्तीसगढ़ में बिलासपुर वाला एरिया है एंड देन आपका यहाँ पर कोरापुट है। अभी हम लोग दूसरे मैप में भी देखेंगे और भी जो मेजर और आपके bauxite प्रोड्यूसिंग एरियाज़ हैं उनको हम लोग जानेंगे। गुजरात सेकेंड नंबर पर लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है india में, 15% ऑफ टोटल bauxite जो india में बनता है वो गुजरात में। तो जब हम लोग गुजरात और उड़ीसा का ऐड कर देंगे तो ओवरऑल 70% तो हमारा यहीं से bauxite मिलता है। इसके अलावा झारखंड है और भी कुछ स्टेट्स हैं इम्पोर्टेंट एंड जहाँ से हमें क्या bauxite ओर्स मिलते हैं। अब हम लोग एक दूसरा मैप यहाँ पर देखेंगे जिसमें हमारा मेन जो bauxite कहाँ पर मिलता है, bauxite ओर्स कहाँ पर फाउंड होते हैं india में, वो कुछ मेजर इंपॉर्टेंट एरियाज़ दिए हुए हैं। ये मेरे हैंड रिटन नोट्स का पार्ट है। अगर आपको मेरे हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो वो आपको मेरे telegram channel पर मिल जाएंगे, आप लोग वहाँ से उनको ले सकते हैं और देख सकते हैं। अब देखिए ये जो पार्ट है यहाँ पर, ये गुजरात में, कच्छ में, जामनगर में और जूनागढ़ में, ये एंड यहाँ पर वडोदरा वाला पार्ट, ये पूरा जो है ये गुजरात की बेल्ट है, यहाँ पर आपका bauxite मिलता है। तो ये सारी लिस्ट मैं आपको अभी प्रोवाइड कर दूंगा तो आप उससे याद कर सकते हैं। कच्छ, जामनगर, जूनागढ़ एंड वडोदरा गुजरात में। फिर ये जो पूरी बेल्ट है मुंबई से लेकर कर्नाटक, आंध्र प्रदेश एंड आपका तमिलनाडु तक जाती है। तमिलनाडु में सालेम एंड नीलगिरी जो है वो मेजर bauxite आपके ओर से यहाँ पर फाउंड होते हैं, तो सालेम और नीलगिरी आपको ध्यान रखना है। फिर यहाँ से हम लोग देखेंगे महाराष्ट्र में थाने, पुणे, सतारा, रत्नागिरी, ये जो है ये चारों आपके महाराष्ट्र के इम्पोर्टेंट bauxite ओर्स जहाँ पर मिलते हैं। फिर बेलगाम आपको पता है कर्नाटका में है। फिर चिकमग चिकमगलूर करके एक जगह है वहाँ पर है। तो ये पूरी ओवरऑल बेल्ट है जो आपकी पेनिनसुलर प्लेट्यू में मिलती है। इसके बाद हमें पता है कि ओडिशा जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट है, तो यहाँ पर हमें एक पूरी तरीके की bauxite ore की बेल्ट मिल जाती है जिसमें आपका बालाघाट, दुर्ग, बस्तर, कोरापुट अभी हम लोग ने देखा ओडिशा का बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये सब जो पार्ट है संबलपुर, सुंदरगढ़, ये सब जो है ये हमारा ओडिशा में आ जाता है। पालामू और गुमला, फिर कटनी जो है या सुरगुजा जो है ये हमारा दूसरे स्टेट्स में आ जाता है। इसको अभी हम लोग देख लेंगे कि अलग-अलग स्टेट्स में क्या-क्या इसका bauxite ore का कहाँ-कहाँ प्रोडक्शन होता है। तो ये तीन मेजर जो हमने बेल्ट्स देखी थी, एक जो हमारा ओडिशा के पास बेल्ट है, एक जो हमारा यहाँ पर महाराष्ट्र से कर्नाटक होते हुए पूरा आपका तमिलनाडु के सालीम एंड सालेम एंड नीलगिरी तक की जो बेल्ट है, और एक हमारी गुजरात वाली बेल्ट है जहाँ पर कच्छ, वडोदरा और जूनागढ़ और जामनगर ये सारी होती है। तो तीन मेजर बेल्ट्स है और इसके अलावा एक कटनी और सरगुजा वाला भी एरिया है।
यहाँ पर मेन Bauxite ओर्स पाए जाते हैं। अब हम लोग देखेंगे इसको स्टेट वाइज। ओडिशा में हम लोग ने देखा था सुंदरगढ़, संबलपुर, कोरापुट, कालाहांडी, ये सब ओडिशा में मेजर एरियाज है जहाँ पर आपके Bauxite ore पाए जाते हैं। इसके अलावा गुजरात में आपका जूनागढ़, खेड़ा, जामनगर, कच्छ, भावनगर, ये भी हमने देखा था। झारखंड में आपका पालामू और गुमला जो था ये हमारा झारखंड का एरिया है। ये जो आपका पालामू यहाँ पर आप देख सकते हैं मैप में, ये जो पार्ट है पालामू और गुमला वाला पार्ट, ये कहाँ पर है? ये झारखंड में है। तो ये झारखंड के मेन एरियाज हो गए आपके जहाँ पर Bauxite ore प्रोड्यूस होता है। इसके अलावा महाराष्ट्र में हमने देखा ही था थाने, फिर पुणे, फिर सतारा, फिर रत्नागिरी और कोल्हापुर। छत्तीसगढ़ में दुर्ग और सरगुजा और रायगढ़ है, ठीक यहीं पर आपका जो कटनी वाला पार्ट था वो भी था। और तमिलनाडु में मेजरली आपका नीलगिरी एंड सालेम पाया जाता है। इसके बाद हम लोग देखेंगे India was second largest producer of bauxite in the world 2010 से पहले, लेकिन फिलहाल ऑस्ट्रेलिया नंबर वन पर है। और जो Bauxite ore है वो अब इंडिया में सिक्स नंबर पर इंडिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। प्रोसेस हमने पहले ही डिस्कस कर लिया था। Bauxite से हम लोग एल्यूमिना निकालते हैं, एल्यूमिना से हम लोग एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट करते हैं। सो ये था हमारा शॉर्ट वीडियो तो ऑन दी MineralResources, जिसमें हमने आज Bauxite को डिस्कस किया है। Thank you for watching. अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो आप लोग मेरे telegram channel पर मुझसे पूछ सकते हैं, हैंड रिटन नोट्स वहाँ से आप लोग ले सकते हैं, और अगर कोई डाउट्स है तो आप उन्हें कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। So thank you for watching.